दोस्तों, आपका स्वागत है Indian Industrial Tutorial में। दोस्तों फिर से हाजिर हो गए बहुत सारे वॉकिंग इंटरव्यू, बहुत सारे रिक्रूटमेंट लेके। तो पहली जो वैकेंसी है वो Coal India में, Coal India के द्वारा चल रही है, South Eastern Coal Field Limited company, उसमें वैकेंसी है। यहाँ पे मैं आपको फाइनली बताऊँ तो यहाँ पर फ्रेशर के लिए वैकेंसी है, ग्रेजुएट के लिए वैकेंसी है, मतलब बोले तो ग्रेजुएट अप्रेंटिस के लिए। यहाँ पर जो वैकेंसी है वो वैकेंसी है सिविल, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल और माइनिंग के लिए एंड टेक्नीशियन अप्रेंटिस के लिए यहाँ पर बताया गया है। बात कर लें दोस्तों यहाँ पर वैकेंसी की, तो यहाँ पर जो वैकेंसी आपको देखने को मिल रही होगी वो ग्रेजुएट माइनिंग के लिए 200 सीट हैं, ग्रेजुएट इलेक्ट्रिकल के लिए 83 सीट हैं, ग्रेजुएट मैकेनिकल के लिए 53, ग्रेजुएट सिविल के लिए 46 और diploma in mining engineering, diploma in mining and mines के लिए 1150 वैकेंसीज हैं। तो मतलब बहुत अच्छी खासी वैकेंसी हैं, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों अप्रेंटिस के लिए तो एक नियम तो कॉमन है कि यहाँ पे आपका रजिस्ट्रेशन होना अनिवार्य है। M H R D N A T S पे आपका रजिस्ट्रेशन है तो आप इस फॉर्म को फिल कर पाओगे। अच्छा, बात आती है कि इस फॉर्म को भरने की लास्ट डेट क्या है, तो वो है 19 दिसंबर 2022 मिडनाइट 12 ओ क्लॉक। उससे पहले पहले आपको दोस्तों ये फॉर्म फिल कर देना है, ठीक है। यहाँ पर सीधा बता दिया गया है, उसके लिए टेक्नीशियन के लिए डिप्लोमा चाहिए, ग्रेजुएट के लिए डिग्री चाहिए। क्लियरली यहाँ पे बताया गया आपको। यहाँ पे कुछ चीज़ें लिखी गई हैं कि डिप्लोमा यहाँ पे आपका जो है टेंथ के बाद थ्री ईयर का डिप्लोमा होना चाहिए और यहाँ पे नेक्स्ट ट्वेल्थ के लिए भी बताया गया है। तो वो चीज़ें आप अब से पढ़ लें। इंस्टीट्यूट ए आई सी टी से अप्रूव होना चाहिए, ये सारी चीज़ें यहाँ पर दोस्तों आपको बताई गई हैं। एप्लीकेशन भरने का तरीका क्या है तो मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, आपका रजिस्ट्रेशन होना सबसे पहले तो वो अनिवार्य है। उसके बाद आपको मैं बता दूंगा नोटिफिकेशन कहाँ मिलेगा, ठीक है, और कैसे आप जो है अप्लाई कर पाओगे। यहाँ पे बात करें सिलेक्शन का तरीका क्या है, तो दोस्तों सिलेक्शन का तरीका तो वो क्राइटेरिया दिया गया है कि वहाँ से जो है 36 मध्य प्रदेश स्टेट इनसे है तो आपको जो है उस लेवल पर सेकंड लेवल रखा गया है कि अदर स्टेट जो भी हैं वो लेवल रखा गया है यहाँ पे।
तो वो अच्छे से आप रीड कर लें। बाकी की यहाँ पर दोस्तों आपका पेमेंट भी बता दिया गया है कि आपका पेमेंट जो है दोस्तों वो नौ हज़ार रुपये पर मंथ ग्रेजुएशन के लिए है, ग्रेजुएट वालों के लिए आठ हज़ार रुपये पर मंथ टेक्नीशियन मतलब डिप्लोमा वाले के लिए है। और बाकी की सारी चीज़ें यहाँ पर बता दी गई हैं आपको। Next vacancy Hindustan Aeronautics limited में वैकेंसी है। एरोनॉटिक्स में दोस्तों डिग्री डिप्लोमा अप्रेंटिस के लिए वैकेंसी है सीधा। यहाँ पे आपको देखने को भी मिल रहा होगा। क्वालिफिकेशन यहाँ पे क्या मांगा गया है, तो वो मांगा गया है दोस्तों B B tech mechanical electrical electronics civil computer science IT branches, bachelor of business administration HR, business bachelor of business administration finance, और यहाँ पर bachelor of computer application, bachelor of science physics chemistry math. जो दोस्तों 2020 21 22 के पास आउट ही होने चाहिए वो लोग यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। या आपके पास दोस्तों दूसरी कैटेगरी में वैकेंसी जो नेक्स्ट वैकेंसी तो डिप्लोमा होल्डर्स के लिए भी है यहाँ पे, जो mechanical electrical electronic civil instrumentation computer science IT engineering branches and modern office management और एस। तो दोस्तों 2020 21 22 के पास आउट ही चाहिए यहाँ पे, ठीक है। अगर आप अभी आपका चल रहा है या आपका रिजल्ट अभी आया नहीं है तो वो लोग यहाँ पे अप्लाई नहीं कर सकते। यहाँ पे एज क्राइटेरिया छब्बीस ईयर रखा गया है और पाँच ईयर का जो है दोस्तों एस सी एस टी के लिए छूट है, तीन साल का ओ बी सी के लिए और दस साल का पी एच कैटेगरी के लिए छूट है। यहाँ पे अप्लाई करने के लिए लिंक भी दिया गया है, यहाँ पे जाना पड़ेगा। और यहाँ पे दोस्तों सात दिसंबर 2022 सुबह नौ बजे से बीस दिसंबर 2022 तक आप जाके यहाँ पे अप्लाई भी कर सकते हो, लेकिन आपका एम एच आर डी पर रजिस्ट्रेशन होना अनिवार्य है, इसकी जो जो बेसिक नीड है, ठीक है, वो आपको करना रहेगा। बाकी कि यहाँ पे क्या क्या डॉक्यूमेंट लगाने हैं, कितना परसेंट होना चाहिए, वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पर दोस्तों बताई गई हैं। अब यहाँ पे आता है कि सिलेक्शन का तरीका क्या है, तो मेरिट बेस पे यहाँ पे सिलेक्शन होने वाला है। आपका मार्क्स अच्छे हैं तो आपका सिलेक्शन होने का चांसेस है। बाकी की जो भी रिजर्वेशन है वो तो यहाँ पे मिलने वाले हैं आपको, ठीक है। नेक्स्ट वैकेंसी दोस्तों यहाँ पे यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी डिप्लोमा टेक्नीशियन अप्रेंटिस के लिए वैकेंसी है, मतलब फ्रेशर के लिए यहाँ पे मौका है। यहाँ पर diploma mechanical, diploma mechanical production, diploma automobile engineering, ये डेढ़ सौ वैकेंसी है। बारह हज़ार रुपये पर मंथ यहाँ वेतन भी मिलेगा आपको, ठीक है।
यहाँ पे कितना लीव मिलेगा, पाँच एस एल मिलेगा, सात सी एल मिलेगा, ठीक है। बाकी का आपको जो लर्न, जो पढ़ना है वो पॉइंट यहाँ पे बता दिए गए। Qualification diploma mechanical engineering, mechanical engineering production, automobile, ये चीज़ यहाँ पे चाहिए। बाकी एज क्राइटेरिया जो अप्रेंटिस का है वो रहेगा यहाँ पे जो उसने रखा है, ठीक है। और बाकी की चीज़ें यहाँ पे वन ईयर का ड्यूरेशन रहेगा अप्रेंटिस का, ठीक है। बाकी की 2020, 21, 22 के पास आउट ही चाहिए, बाकी के नहीं चाहिए यहाँ पे। और आप अगर अप्रेंटिस कर रहे हो तो वो सबके लिए कॉमन रहता है कि यहाँ अप्लाई नहीं कर सकते। एन ए टी एस पर रजिस्ट्रेशन होना अनिवार्य है। सिलेक्शन का तरीका क्या है, तो आपका मिनिमम साठ परसेंट होना चाहिए, ठीक है, ये बेसिक ज़रूरत है। बाकी का यहाँ पे रिटन टेस्ट और पर्सनल इंटरव्यू होगा, उस बेस पे आपको यहाँ पे सेलेक्ट किया जाएगा। उसके लिए आपको क्या करना रहेगा, ये अप्लाई करना रहेगा। एप्लीकेशन फ़ी है नहीं, यहाँ दो दिसंबर से आप अप्लाई कर सकते हो और लास्ट डेट आपको दोस्तों पच्चीस दिसंबर 2022 है। और कैसे कैसे अप्लाई करना है वो तरीका आपको बताया गया है। एप्लीकेशन आपको शेयर करना है, कहाँ करना है यहाँ पर दिया गया है। वो एप्लीकेशन लिखना भी कैसे सब्जेक्ट में, application for the apprentice for for the year दो हज़ार बाईस तेईस, फिर भेजना है T H A R M E N D E R at the rate C O N T I N E N T A L dash E N G I N E S dot com, यहाँ पर आपको भेजना रहेगा एप्लीकेशन, ठीक है। कॉन्टैक्ट नंबर भी यहाँ पे दिया गया, कॉन्टैक्ट कर सकते हो double nine nine six seven three seven four four one. तो यहाँ पर आप कॉन्टैक्ट भी कर सकते हो, बहुत अच्छा तरीका यहाँ पर बताया गया है। नेक्स्ट वैकेंसी दोस्तों यहाँ पे NMDFC, यहाँ फाइनेंस अकाउंट के लिए जो है अप्रेंटिस के लिए वैकेंसी है। पूरा एड्रेस आपके सामने है। यहाँ पर दोस्तों बीकॉम जनरल और ऑनर्स ग्रेजुएट वाले अप्लाई कर सकते हैं। या मेल आईडी दी गई जिस पर आपको अप्लाई करना रहेगा within fifteen day, N M D C dot H R M dot A D M N at the rate Gmail dot com. Next vacancy दोस्तों भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड में वैकेंसी है। फ्रेशर के लिए वैकेंसी, डिप्लोमा अप्रेंटिस के लिए वैकेंसी अस्सी वैकेंसी है। यहाँ पर आप देखोगे तो मैकेनिकल इंजीनियरिंग के लिए बीस वैकेंसी, कंप्यूटर साइंस में तो कंप्यूटर साइंस से रिलेटेड जितनी ब्रांचेज है जैसे IT, computer technology, computer engineering, उसके लिए फिफ्टीन वैकेंसी है। बाकी के इलेक्ट्रॉनिक्स जिससे रिलेटेड ब्रांच है उसके लिए पंद्रह वैकेंसी, वन ईयर का ड्यूरेशन, दस हज़ार पाँच सौ रुपये यहाँ मिलने भी वाला है। और नेक्स्ट बात करूँ दोस्तों सिविल के लिए भी सेम पेमेंट है। और यहाँ पर मॉडर्न ऑफिस मैनेजमेंट उसके लिए भी दस वैकेंसी है, टोटल एटी वैकेंसी है। इसे आप एक बारह दो हज़ार बाईस से बारह बारह दो हज़ार बाईस तक अप्लाई कर सकते हो।
इन यहाँ पे अप्लाई करने का एक क्राइटेरिया दिया गया, ये क्राइटेरिया होना चाहिए फुलफिल। आपका एज लिमिट यहाँ बताया गया तेईस वर्ष, और किस किस के लिए कितना छूट दिया गया वो भी बता दिया गया यहाँ पे। जैसे यहाँ पे दोस्तों S C S T P W के लिए पाँच साल, ओ बी सी के लिए तीन साल का छूट दिया गया है। इकतीस बारह दो हज़ार बाईस के हिसाब से एज लिमिट काउंट किया जाएगा। यहाँ पर सिलेक्शन का ज़रिए मार्क्स और रिटन टेस्ट पर डिपेंड करेगा, ठीक है। जनरल कंडीशन यहाँ बता दी गई हैं आपको, ठीक है। एम एच आर डी पर रजिस्ट्रेशन होना चाहिए तभी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो, वरना अप्लाई नहीं कर सकते। वो तरीका ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूँ। सिलेक्शन देखो आपको कैसे कैसे करना है, यहाँ पूरा तरीका आपको समझाया गया है, ठीक है। जनरल कंडीशंस हैं जिन्हें आपको अच्छे से पढ़ लेना है। अप्लाई का वही तरीका यहाँ पर भी समझाया गया अच्छे से। तो दोस्तों इस नोटिफिकेशन में इतना नया नोटिफिकेशन फिर से लेके आएंगे। तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन प्रेस करके और सेलेक्ट कर लो। जय हिंद, जय भारत, बहुत जल्द मिलते हैं।